Hi everyone, welcome back to the channel. So students, हम पढ़ रहे हैं class eight science का chapter number two, that is microorganisms friend and foe. तो इस चैप्टर के कई सारे टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं, जैसे कि micro-organisms क्या होते हैं, बैक्टीरिया क्या होता है, फंजाई क्या होता है, इसके मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाए हुए हैं। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जो भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं microorganisms friend and foe का ही एक और टॉपिक, that is protozoa. कि protozoa क्या होता है। पिछले सेशंस में हमने पढ़ा था कि बैक्टीरिया एंड फंजाई क्या होता है। बैक्टीरिया और फंजाई क्या हैं? बैक्टीरिया और फंजाई एक तरह के micro-organisms हैं and protozoa is also a microorganisms. तो micro-organisms क्या होता है? micro-organisms ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो साइज में इतने ज़्यादा छोटे होते हैं कि उन्हें ह्यूमन आइज से या फिर नेकेड आइज से नहीं देखा जा सकता है। उनको देखने के लिए स्पेशल डिवाइसेस का यूज़ किया जाता है, जैसे कि माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप क्या है? माइक्रोस्कोप एक तरह की डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम छोटी से छोटी चीज़ को भी देख सकते हैं। अगर कोई चीज़ हमें ह्यूमन आइज से दिखाई नहीं दे रही है तो उसको देखने के लिए हम किसका यूज करेंगे? उसको देखने के लिए हम यूज करेंगे माइक्रोस्कोप का। माइक्रोस्कोप एक ऐसी डिवाइस है जिससे छोटी से छोटी चीज़ को भी देखा जा सकता है। तो जो micro-organisms हैं, जितने भी micro-organisms हैं उनको हम माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं, उनको नेकेड आइज से नहीं देखा जा सकता है। ठीक है बच्चे, तो समझ में आ गया आपको कि micro-organisms क्या होते हैं। बैक्टीरिया एंड फंजाई के बारे में डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा कि बैक्टीरिया एंड फंजाई क्या होते हैं, किस तरह से हमारे लिए हेल्पफुल हैं, किस तरह से हार्मफुल हैं, किस तरह की उनकी स्ट्रक्चर होती है, किस शेप में पाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने अच्छे से कवर की हैं, तो आप उन वीडियोज़ को देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि protozoa क्या होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो protozoa है वह एक तरह का micro-organisms है जो साइज में इतना ज़्यादा छोटा होता है कि उसको ह्यूमन आइज से या फिर नेकेड आइज से नहीं देखा जा सकता है। उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का यूज़ किया जाता है। उसको हम किसकी हेल्प से देख सकते हैं? उसे हम माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं। Protozoa are teeny tiny creatures that are so small you can only see them with a microscope. ये इतने ज़्यादा छोटे क्रिएचर्स हैं, इतने ज़्यादा छोटे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं कि इनको हम केवल माइक्रोस्कोप की हेल्प से ही देख सकते हैं। They are like the misfits of the living world because they don't fit neatly into categories like plants or animals. Misfits का मतलब होता है कि यह किसी कैटेगरी में फिट नहीं होते हैं, ना तो ये प्लांट की कैटेगरी में ही फिट होते हैं और ना ही ये एनिमल की कैटेगरी में ही फिट होते हैं।
यानी कि इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वह ना तो प्लांट जैसी ही हैं और ना ही एनिमल्स जैसी है। तो इनके लिए हमने एक अलग से कैटेगरी बनाई, that is protista. तो इसको हम रखते हैं एक स्पेशल ग्रुप में जिसका नाम है प्रोटिस्टा। तो जो protozoa है उसको हमने प्रोटिस्टा कैटेगरी में रखा है। ठीक है बच्चे, some are helpful while others can cause diseases, जो कि हम चैप्टर के स्टार्टिंग से ही पढ़ते आ रहे हैं कि जो micro-organisms हैं वह हमारे लिए कई तरह से हेल्पफुल होते हैं और कई तरह से हमें डिजीजेस कॉज करते हैं, हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। तो जो protozoa है वह हमारे लिए हेल्पफुल भी है और हमारे लिए हार्मफुल भी है। तो चलिए थोड़ा सा और हम protozoa के बारे में देखते हैं कि protozoa की जो स्ट्रक्चर है वह किस तरह की होती है। They are eukaryotic, meaning they have a well-defined nucleus and other cellular structures. तो जब मैंने आपको micro-organisms पढ़ाया था तो मैंने आपको उसकी स्ट्रक्चर के बारे में बताया था कि कुछ micro-organisms ऐसे होते हैं जो यूनिसेलुलर होते हैं। कुछ micro-organisms बच्चे ऐसे होते हैं जो यूनिसेलुलर होते हैं। यूनिसेलुलर का मतलब है बच्चे प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक का मतलब क्या है कि उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है। और दूसरा होता है मल्टी सेलुलर, दूसरे होते हैं मल्टी सेलुलर। मल्टी सेलुलर का मतलब है कि यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक का मतलब क्या है? यूकैरियोटिक का मतलब है कि उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है, इसका मतलब उसमें डी एन ए एंड जीन्स भी रहते हैं, है ना। इसका मतलब उसमें डी एन ए एंड jeans भी प्रेजेंट होते हैं। तो जो protozoa है वह यूकैरियोटिक है। यूकैरियोटिक का मतलब है कि वह मल्टीसेलुलर है, उसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस पाया जाता है, वह कई सारी सेल्स से मिलके बना हुआ होता है। These tiny creatures can be found almost everywhere. जब हम चैप्टर के स्टार्टिंग में पढ़े थे कि micro-organisms कहाँ पाए जाते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि जहाँ जहाँ हमारी नज़र जाती है, जहाँ जहाँ हम नज़र घुमाएंगे वहाँ वहाँ micro-organisms को पाएंगे। यानी कि जहाँ हमारी नज़र गई वहीं हमें micro-organisms दिखाई देगा। तो micro-organisms हर जगह दिखाई देते हैं। micro-organisms हमारी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी के बाहर, सॉइल में, एयर में, वाटर में, हर जगह micro-organisms प्रेजेंट रहते हैं। तो जो protozoa है वह भी हर जगह प्रेजेंट रहता है, सॉइल में, वाटर में, इवन इनसाइड अदर ऑर्गेनिजम्स, जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी बॉडी के अंदर भी micro-organisms या protozoa पाया जाता है। ठीक है बच्चे, चलिए अब हम देखते हैं कि protozoa मूव कैसे करता है। तो बच्चे इसको हमने थ्री कैटेगरी में कैटेगराइज किया है। Number one is flagella, number two is cilia and number three is pseudopodia. तो फ्लैगेला कैटेगरी में ऐसे protozoa आते हैं जिनकी स्ट्रक्चर एक विप के जैसी होती है, जिनकी स्ट्रक्चर एक विप के जैसी होती है, जो एक साइड से मोटा होता है और दूसरी साइड से पतले रहते हैं। एक साइड से कैसे रहते हैं? मोटे, और दूसरी साइड से रहते हैं वो पतले। कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर पाई जाती है। तो ये कुछ किस कैटेगरी में आएगा? ये आएगा हमारा फ्लैगेला कैटेगरी में। ठीक है, ये कैसा protozoa है? ये कैसा protozoa है? यह है फ्लैगेला कैटेगरी में आने वाला protozoa है, क्योंकि जो इसकी स्ट्रक्चर है वह एक विप के जैसी है, एक साइड से मोटी है और दूसरी साइड से पतली है। ये इसकी स्ट्रक्चर इसको पानी में मूव करने में हेल्प करती है, ये पानी में इजीली प्रोपेल कर पाए इसलिए इनकी स्ट्रक्चर एक विप के जैसी पाई जाती है। Some protozoa have whip like structures called flagella that propel them through water, जो पानी में इजीली प्रोपेल कर पाए, इजीली मूव कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, next is cilia. Cilia category में इस तरह के protozoa पाए जाते हैं जिनकी बॉडी पर हेयर्स पाए जाते हैं, जिनकी बॉडी एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है, वो आते हैं हमारे सिलिया कैटेगरी में। अब ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर क्या हेल्प करती है उनको मूव करने में? तो जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है वह क्या करती है, जो पानी होता है, जो वाटर होता है, उसको रिदमिकली बीट करती है। रिदमिकली बीट करने से क्या होता है कि यह पानी में आसानी से मूव कर पाता है। तो ये कैसा protozoa है? यह एक तरह का सिलिया protozoa है, यानी कि यह सिलिया कैटेगरी में आता है क्योंकि इसकी बॉडी पर छोटे छोटे हेयर्स पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, रिदमिकली बीट करते हैं वाटर में, और यह उसकी हेल्प से आसानी से मूव कर पाता है। Others are covered in tiny hair-like structures called cilia that beat rhythmically to help them swim. ये क्या करते हैं, पानी को रिदमिकली बीट करते हैं जिससे यह वाटर में आसानी से स्विम कर पाए, आसानी से मूव कर पाए। Next is pseudopodia. Some protozoa use temporary extensions of their cell membrane called pseudopodia, यानी कि false feet, to crawl along surface. तो बच्चे स्यूडोपोडिया कैटेगरी में इस तरह के protozoa आते हैं जिनकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है वह क्या करती है, वह टेम्परेरी एक्सटेंड हो जाती है, टेम्परेरी बढ़ जाती है, जिससे ऐसा होता है कि उनके फीट आ गए हों, उनको ऐसा लगता है कि उनके फीट बन गए हैं, लेकिन वो परमानेंट फीट नहीं होते हैं, वह टेम्परेरी फीट होते हैं जिनको हम फॉल्स फीट भी कहते हैं, और उन फॉल्स फीट की हेल्प से वह सरफेस पर इजीली मूव कर पाता है। तो ये एक तरह का कौन सा protozoa है, यह है हमारा स्यूडोपोडिया।
ये protozoa किस कैटेगरी में आता है? इस तरह के अगर protozoa आपको दिखे तो ये protozoa आता है स्यूडोपोडिया कैटेगरी में। अगर आपको कोई protozoa इस तरह का दिखाई दे तो ये आता है हमारा फ्लैगेला कैटेगरी में। और अगर कोई protozoa इस तरह का होता है तो वह आता है सिलिया कैटेगरी के अंदर। ठीक है बच्चे, तो इस तरह से जो protozoa है वह मूव करते हैं। तो protozoa किस तरह से मूव करता है उसके बेस पर हमने इसको थ्री कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है। Number one is flagella, number two is cilia and number three is pseudopodia. चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं protozoa and their role. Protozoa का हमारे डेली लाइफ में क्या रोल होता है, हमारे इकोसिस्टम के लिए किस तरह से protozoa हेल्पफुल है। Protozoa play important roles in various ecosystem. Protozoa हमारे इकोसिस्टम में कई तरह से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जैसे कि decomposers. Many protozoa help break down dead organic matter, recycling nutrients back into the environment. जो protozoa है वह डेड ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करता है, डिकम्पोज करके वह उसको मैन्योर में कन्वर्ट करता है और जो हमारी सॉइल के लिए न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करवाता है। अगर हमारी सॉइल अच्छी होगी तो हमारे क्रॉप का प्रोडक्शन भी अच्छा होगा, जो कि हम चैप्टर नंबर वन में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और क्या करता है protozoa, और हमारे जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको एनवायरनमेंट में वापस लेके आता है। वापस लेके आने का मतलब है कि रिसाइकिल करता है। न्यूट्रिएंट्स की रिसाइकलिंग कौन करता है? protozoa करता है या फिर micro-organisms करते हैं। फूड सोर्स, फूड सोर्स का मतलब है कि जो protozoa है वह कई तरह के लिविंग ऑर्गेनिजम्स को फूड प्रोवाइड करवाता है। They are vital food source for large organisms, forming the base of many food chains. Symbiosis. Some protozoa live in mutually beneficial relationships with other organisms. दूसरे organisms के साथ में ये mutually relationship बनाते हैं और कई तरह से beneficial रहते हैं। For example, certain protozoa live in the guts of termites. For example, certain protozoa live in the guts of termites. Termites का मतलब है दीमक। दीमक सुना है आपने? दीमक कहाँ लगती है? वुड में लगती है, है ना। तो दीमक का जो गट होता है, जो टर्माइट का गट होता है, उसमें protozoa पाया जाता है, जो क्या करता है, उसकी हेल्प करता है वुड को डाइजेस्ट करने में। ठीक है, तो इस तरह से protozoa हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं, हमारी कई तरह से मदद करते हैं। सम फेमस protozoa, कुछ फेमस protozoa हैं जैसे कि अमीबा, पैरासीमियम, प्लाज्मोडियम। ये क्या है? कुछ फेमस protozoa हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं।
Amoeba क्या है? The amoeba is a shape shifting protozoa that uses pseudopodia to move and capture food. हमने स्यूडोपोडिया कैटेगरी पढ़ी थी कि जो स्यूडोपोडिया कैटेगरी है protozoa की, उसमें इस तरह के protozoa आते हैं जिनमें उनकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है वह टेम्परेरी एक्सटेंड हो जाती है और उनके फॉल्स फीट बन जाते हैं, जिसकी हेल्प से वह सरफेस पर मूव कर पाते हैं। तो इस तरह के protozoa स्यूडोपोडिया कैटेगरी में आते हैं, जिसको हम बोलते हैं अमीबा। तो ये किस कैटेगरी में आता है? ये आता है स्यूडोपोडिया कैटेगरी में। अमीबा एक तरह का आ, काफी फेमस protozoa है। Next is Paramecium. This slipper shaped protozoa is covered in cilia and is often found in fresh water ponds. हमने सिलिया कैटेगरी पढ़ी थी। सिलिया कैटेगरी में इस तरह के protozoa आते हैं जिनकी बॉडी पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है, जो वाटर को रिदमिकली बीट करते हैं और उसकी हेल्प से वह मूव कर पाते हैं। ठीक है बच्चे, तो जो पैरासीमियम है वह है किस कैटेगरी में आता है? सिलिया कैटेगरी में आता है। Next is Plasmodium. This parasitic protozoa cause malaria, a serious disease in humans. यह एक तरह का protozoa है प्लाज्मोडियम, जिससे हमको मलेरिया भी हो सकता है। इससे क्या हो जाता है? मलेरिया हो जाता है। जैसे कोई गंदा पानी है, अगर कोई पानी है जिसमें प्लाज्मोडियम protozoa प्रेजेंट है और हमने उस पानी को पी लिया, तो जो प्लाज्मोडियम है वह भी हमारे स्टमक के अंदर चला गया और वहां जाके उसने हमें मलेरिया कॉज कर दिया, जो कि बहुत ही सीरियस बीमारी है। मलेरिया से कई बार डेथ भी हो जाती है। ठीक है, तो हमको इन सब चीज़ों से बच के रहना है, साफ पानी पीना है, ध्यान से पीना है, जिससे कि हमें कोई बीमारी ना हो। ठीक है बच्चे, इंपॉर्टेंस ऑफ protozoa, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि protozoa हमारे लिए कई तरह से हेल्पफुल है, जैसे कि डिकम्पोजर है, हमारे इकोसिस्टम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, फूड सोर्स है, सिम्बायोसिस, ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, तो थोड़ा सा और देख लेते हैं। Protozoa are essential for maintaining the balance of our ecosystem. They are also important research tools for scientists to study cell biology and evolution. Cell biology and evolution में जो साइंटिस्ट होते हैं वह protozoa का यूज करते हैं। So the next time you look at a drop of water under a microscope, remember the incredible world of protozoa that exist right beneath of the surface. ठीक है, तो जब भी आप पानी में माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखो तो आपको protozoa को देखना नहीं भूलना है। ठीक है बच्चे, तो ये था हमारा protozoa के बारे में थोड़ी सी डिटेल में जानकारी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम पढ़ेंगे कि एल्गी क्या होता है, एल्गी की स्ट्रक्चर क्या होती है, किस तरह से हेल्पफुल है, किस तरह से हार्मफुल है, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए बने रहिए the knowledge Nukkad के साथ।